कि क्या उपाय करके किसी का बुरा किया जा सकता है या फिर किसी को कोई परेशानी या किसी का कोई नुकसान भी हम कर सकते हैं क्या? क्योंकि ऐसा अक्सर देखा जाता है कि लोग कहते हैं कि उसने मेरे ऊपर कुछ कर दिया या ऐसा उपाय करके मेरा नुकसान कर दिया, क्या इस बात में कोई सच है?
देखिए देखिए नेहा जी, आपने प्रश्न पूछा है आज, क्योंकि नया साल है, आपने आ, मैंने देखा है आज सुबह से आपकी भी काफ़ी एनर्जी जो है वो ड्रेन हो रही है, परंतु आपका प्रश्न बहुत अच्छे हैं, क्योंकि ये जो कई श्रोता ऐसे हैं जिनको ये सब जानना जान जानना चाहते हैं लेकिन वे जान नहीं पाते।
जी। <laughs> जी।
देखिए, एक तो पराविद्याओं का विज्ञान है, मैं आपको दो चीज़ों का थोड़ा सा अंतर बताता हूँ। ज्योतिष एक अलग विज्ञान है, एक साइंस है। पराविद्याओं का जो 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 हम लोगों की आत्माओं का विज्ञान है वो एक अलग विज्ञान है। वो अगर आप कभी किसी और समय पर पॉडकास्ट पे उसकी चर्चा करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आत्माएं क्या हैं, सूक्ष्म शरीर क्या है, क्या इंसान जो है वो औरत की आत्मा अगर इंसान मर्द के शरीर में जाए या मर्द की आत्मा औरत के शरीर में जाए, या ऐसा कई चीज़ें जो हैं वो अलग अलग हैं, परंतु वो विज्ञान नहीं है।
जी। जी।
अब आपने पूछा कि क्या उपाय के माध्यम से हम किसी का बुरा कर सकते हैं इस विद्या में, क्योंकि मेरी तो एक ही चीज़, मैं ना तो दूसरे ज्योतिषांगों को नहीं पढ़ा है मैंने, या पढ़ा है तो सिर्फ अपने उस सिर्फ उतने काम के लिए पढ़ा है कि मेरे को कितनी सपोर्ट करते हैं। तो मैं नहीं बोलता हूँ कि मैं इसका इसका भी एक्सपर्ट हूँ, उसका भी एक्सपर्ट हूँ, उसका भी एक्सपर्ट हूँ, उसका भी एक्सपर्ट हूँ, उसका भी एक्सपर्ट हूँ, क्योंकि आप लोग अक्सर देखेंगे कि जब आप जाते हो तो आपको एक बोर्ड पे लिखा होता है कि आदमी को ये भी आता है, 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 परंतु मुझे नहीं लगता कि अगर इतनी चीज़ों को लिखने के बाद उसको कुछ आता होगा, क्योंकि हम एक विद्या को सीख रहे हैं। मैं सत्रह साल अठारह साल हो अब हो चले हैं, हम अभी तक Lal kitab के अंदर ही पूरी तरह से अपनी पूरी विद्या के अंदर पारंगत नहीं हो पाए।
जी।
तो मुझे नहीं लगता कि कोई आदमी दस तरह की विद्याओं में कैसे होगा, बहुत बड़ा जीनियस हो सकता है। उपाय मेरी विद्या कहती है कि आप किसी का बुरा नहीं कर सकते। आपका कोई बुरा करने आए तो आप उसको रोक सकते हो। उसका एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, जो लिखा हुआ मैं बताता हूं। उन्होंने बोला मान लीजिए कि एक शेर ने आपके ऊपर अटैक कर दिया, तो इस विद्या के माध्यम से आप अपने और शेर के मध्य बीच में एक दीवार खड़ी कर सकते हो शीशे की, कि वो शेर आप तक पहुंच ना पाए या अटैक करे, बार बार आप पे अटैक करे और शीशे की दीवार से टकरा कर गिर जाए और थक के अपनी अपनी जो क्रूअल्टी है वो छोड़कर चला जाए या थक के चला जाए और आपका नुकसान ना हो।
जी। जी।
यहां तक तो मैंने सैकड़ों बार किया है कि सामने वाले के ऊपर कुछ लोग जो ऐसे अराजक तत्व हैं जिसने बोला कि हम आपको कल मार देंगे, उठा लेंगे, किडनैप कर लेंगे, ऐसे भी देखें, लेकिन वो नहीं हो पाया। किसी ने धमकी दे दी कि हम ऐसा कर देंगे, वो नहीं कर पाए, नुकसान नहीं कर पाए। यहाँ तक तो समझ आया। हमारी विद्या में उसके चमत्कार मैंने स्वयं देखे हैं, मैं साक्षी हूँ। अगर यहाँ पे बैठे हुए हैं जो मेरे श्रोता हैं, अगर इनमें से किसी को कोई ऐसा हो तो वो संशय मैं दूर कर सकता हूँ, परंतु मेरे पास ऐसा कोई ऐसा आते हैं लोग कि ऐसा होगा जी मेरे पति को बस में, वो भी है, इसी के एक ही पार्ट है ना, मेरे पति को बस में कर दो, ऐसा कर दो, वैसा कर दो, वो नहीं हो पाता है।
जी। जी, जी। जी।
हमारे पास कोई ऐसी जादू जादू की ताकत नहीं है दोस्त कि हम किसी को कुछ भी कर रहे हैं, कोई किया कराया, कोई, ये सब पराविद्याओं का विज्ञान है, वो कैसे करते हैं वो मुझे नहीं पता है, मैं ना ही इस पर डिस्कस करूंगा, क्योंकि तंत्र मार्ग अलग है और तंत्र मार्ग होता है, लेकिन कौन इसके कितने कौन कितने उसमें ड्रामेबाज हैं और कितने सच्ची में करते हैं, इस चीज़ का विषय मेरा नहीं है। मैं इस मंच पर उस विषय के ऊपर नहीं जाना चाहूँगा।
जी।
आपने मेरी विद्या से lal kitab के माध्यम से आप किसी भी इंसान का बुरा नहीं कर सकते, लेकिन किसी बुरे इंसान को अपना बुरा करने से उससे रोक सकते हो, ये हंड्रेड परसेंट सत्य है। इतने शब्दों के साथ मैं सदी हुई बात बोल रहा हूँ, क्योंकि आपने जो बोला होता है, मैं मानता हूँ होता है, क्योंकि ये अक्सर ऐसी चीज़ें, ऐसी घटनाएं होती हैं।
जी।
मेरे पास कभी आते हैं तो जैसे आप एक हार्ट स्पेशलिस्ट के पास एक ऑर्थो का पेशेंट आता है तो वो क्या करता है, वो उसको बोलता है दोस्त मैं तो हार्ट का डॉक्टर हूँ, तो आप ऑर्थो वाले ये वाले डॉक्टर पे चले जाओ, आपका काम हो जाएगा।
जी।
तो इसी तरह से अगर कोई ऐसा कोई पराविज्ञान का पेशेंट हमारे पास आता है, हमें ऐसा लगता है कि ये इसके इस इंसान के अंदर ऐसा कुछ हुआ है जिसमें किसी ने इसको बोला कि इसने किया कराया या ऐसा है।
जी।
अव्वल तो मुझे जहाँ तक मैं समझता हूँ सेवेंटी एट्टी परसेंट ये मनोवैज्ञानिक बातें हैं, इसी वजह से मिथ्याएं ज़्यादा होती हैं। कईयों को बिना बात का वहम हो जाता है, तो वो चीज़ें हैं। और ये सब चीज़ों के अंदर आप आप देखना, मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ। आप एक फूल लीजिए, उस पर सिंदूर लगी, थोड़ा सा सिंदूर लगाइए, सिंदूर लगा लीजिए, कोई एक आध कोई घर के अंदर टूटी सी चूड़ी पड़ी हो कांच की, वो रखो, आप अपने घर के बाहर ही रख दो।
जी। जी।
आप देखना कोई उपाय नहीं है, आप बाहर रख दो, आप अपने माता जी का, अपने घर के बाकी लोगों का बिहेवियर देखना, उनको थोड़ा सा पैर में थोड़ी सी ठोकर भी लगेगी ना, तो उनको ऐसा लगेगा किसी ने हमारे पे कुछ कर दिया है, क्योंकि उन्होंने वो देख लिया, तो वो टूना है फलाना है, तो आपको भी पता कुछ नहीं है, लेकिन क्या होगा आपका एक साइकोलॉजिकली यस, तो सेवेंटी एटी परसेंट ऐसा होता है।
ठोकर लगी। जी। कुछ नहीं है। साइकोलॉजिकली।
और जो पंद्रह बीस परसेंट लोग ऐसे तंत्र विज्ञान के माहिर हैं, उसका टॉपिक अलग है। वो टॉपिक पे जब हमारे पास लोग आते हैं तो हम तो उनको पहले तो बालाजी जो हैं वहीं भेज देते हैं, आप मेहंदीपुर बालाजी चले जाइए, आप हमारे ऐसे कई हमारे हिमाचल के अंदर ऐसी कई देवस्थान हैं जहाँ पे चले जाइए, क्योंकि वहाँ जाने से, जाने मात्र से, उनके दर्शन मात्र से ही दर्श ऐसी चीज़ों जो चीज़ें हैं वो ख़त्म होती हैं।
तो हमारा टॉपिक नहीं है, मेरी विद्या के अंदर ऐसा कुछ नहीं है।
कुछ नहीं।
Lal kitab के माध्यम से कोई जादू टोना नहीं हो सकता है, दुश्मन को रोका जरूर जा सकता है और उसके अलावा आपको बलवान किया जा सकता है कि आप जो आप अपना हौसला दिखाएं तो सामने वाला आपसे अगर वो गलत है तो डर जाएगा, परास्त हो जाएगा, आप उसके साथ compete कर पाओगे, इतना किया जा सकता है।
जी।
धन्यवाद।
नहीं।